नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel target CivilServices में। तो आज है 20 जून और मध्य प्रदेश के डेली करंट अफेयर में आज हम पढ़ेंगे 20 जून के करंट अफेयर। तो लेक्चर ध्यान से देखिएगा और दोस्तों इसने वीडियो को लाइक ही नहीं किया है तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो चलिए सबसे पहले डेज देख लेते हैं। 1 जून को हमने मनाया था वर्ल्ड मिल्क डे, 5 जून को हमने मनाया था विश्व पर्यावरण दिवस यानी वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे, और 8 जून को विश्व महासागर दिवस यानी वर्ल्ड ओशियन डे और विश्व मस्तिष्क ट्यूमर दिवस, और 12 जून को विश्व बाल श्रम निषेध दिवस मनाया था, और 14 जून को विश्व रक्तदाता दिवस, और 15 जून को वर्ल्ड वाइन डे, और 17 जून को क्या मनाया था world day to combat desertification and drought. और देखिए आज है 20 जून और 20 जून को मनाया जाता है विश्व शरणार्थी दिवस यानी वर्ल्ड रिफ्यूजी डे मनाया जाता है। तो चलिए सबसे पहले शरणार्थी किसे बोलते हैं वो देख लेते हैं। तो देखिए शरणार्थी वो इंसान होता है जो उत्पीड़न, युद्ध या हिंसा के कारण अपना देश छोड़कर किसी दूसरे देश में रहने के लिए जाता है और डर के नाते वापस अपने मुल्क लौटना नहीं चाहता। किसी देश में मौजूद राजनीतिक, धार्मिक और सांप्रदायिक उत्पीड़न के कारण भी लोग शरणार्थी बनते हैं। देखिए जो संयुक्त राष्ट्र ने विश्व शरणार्थी दिवस मनाने की जो घोषणा है वो 4 दिसंबर 2000 को की थी। ठीक है, घोषणा 4 दिसंबर 2000 को की थी और इसको मनाना स्टार्ट कब से किया था तो 20 जून 2001 से लागू कर दिया गया था। यह दिवस दुनिया भर में शरणार्थियों की स्थिति के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है। और इसकी जो 2020 की थीम है वो क्या थी, तो इसकी 2020 की थीम एवरी एक्शन काउंट्स। ठीक है, 2020 की थीम क्या है, एवरी एक्शन काउंट्स। 2021 की थीम क्या है, together we heal learn and shine. देखिए जो वर्ल्ड रेफ्यूजी डे है वो यूनाइटेड नेशन के द्वारा मनाया जाता है। तो देखिए हम यहाँ पर अगर यूनाइटेड नेशन की बात करें तो उसके अभी वर्तमान में महासचिव कौन है, वो एंटोनियो गुटेरस है। और ये है एंटोनियो गुटेरस, ये पुर्तगाल से है। ठीक है, और यूनाइटेड नेशन की स्थापना कब हुई थी, 1945 को इसकी स्थापना हुई थी। और इसका मुख्यालय जो है वो कहाँ पर है, न्यूयॉर्क में है। और न्यूयॉर्क कहाँ है, ये यूनाइटेड स्टेट अमेरिका में है। देखिए जब यूनाइटेड नेशन की स्थापना हुई थी तभी से भारत इसका सदस्य है। और इसमें कुल देशों की संख्या कितनी है, तो 193 इसमें कुल देशों की संख्या है। और जो एक सौ तिरानवेवां देश था वो कौन सा था, दक्षिण सूडान था, ये अफ्रीका में है। चलिए सबसे पहले कर लेते हैं हमने जो कल करंट अफेयर पढ़े थे उसका रिवीजन, उसके बाद स्टार्ट करेंगे हम आज के करंट अफेयर। तो कल के करंट अफेयर में पहला क्वेश्चन था हमारा, मध्य प्रदेश में दिव्यांग बच्चों के लिए cross disability early intervention centre किस जिले में खुलेगा, तो ये हमारे मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में खुलेगा। और देखिए हमारे देश में 14 इन्वेंशन सेंटर खुलने जा रहा है, जिसमें से एक हमारे मध्य प्रदेश में भी खुलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा, लोक संवाद संस्था जयपुर एवं यूनिसेफ राजस्थान की पहल पर एक डिजिटल शपथ अभियान की शुरुआत की गई है।
तो इसमें मध्य प्रदेश का कौन सा विश्वविद्यालय शामिल है? तो देखिए इसमें मध्य प्रदेश का माखनलाल चतुर्वेदी राष्ट्रीय पत्रकारिता एवं संचार विश्वविद्यालय शामिल है। और ये कहाँ पर है? तो ये भोपाल में है। और बात करें यहाँ पर माखनलाल चतुर्वेदी राष्ट्रीय पत्रकारिता एवं संचार विश्वविद्यालय की, तो इसकी जो स्थापना है ये हुई थी उन्नीस सौ बयानवे में, ठीक है। और इसके अभी जो वाइस चांसलर है वो कौन है? के जी सुरेश है। जागरण लेकसिटी यूनिवर्सिटी भी भोपाल में है, ये एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी है। और डॉक्टर हरीश सिंह गौर विश्वविद्यालय ये सागर डिस्ट्रिक्ट में और ये मध्य प्रदेश का पहला विश्वविद्यालय था। और रानी दुर्गावती विश्वविद्यालय कहाँ पर है? तो ये है जबलपुर डिस्ट्रिक्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में मध्य प्रदेश राज्य पुरुष हॉकी एकेडमी का कोच किसे नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है समीर दात को, ठीक है। और ये है समीर दात, तो इन्हें ही मध्य प्रदेश राज्य पुरुष हॉकी एकेडमी का कोच नियुक्त किया है। अच्छा, हमारे मध्य प्रदेश की जो महिला हॉकी एकेडमी है उसके कोच कौन है? तो यह परमजीत सिंह है, ठीक है। और अभी इसके पहले पुरुष हॉकी कोच कौन थे? तो ये राजेंद्र सिंह जी थे। और जो मदन लाल है ये मध्य प्रदेश क्रिकेट एकेडमी के कोच है। और देखिए मध्य प्रदेश पुरुष हॉकी एकेडमी कहाँ पर है? तो ये भोपाल में है। और इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 2007 में हुई थी। और बात करें यहाँ पर मध्य प्रदेश महिला हॉकी एकेडमी कहाँ पर है? तो ये ग्वालियर में है। और इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 2006 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा, भारतीय महिला क्रिकेट टीम में पूजा वस्त्रकर ने टेस्ट डेब्यू किया है, तो इनका संबंध मध्य प्रदेश के किस डिस्ट्रिक्ट से है? तो देखिए ये मध्य प्रदेश के शहडोल डिस्ट्रिक्ट से है। और देखिए 15 साल के बाद पहली बार हमारे मध्य प्रदेश की कोई क्रिकेट महिला क्रिकेट खिलाड़ी टेस्ट में डेब्यू कर रही है। और इसके पहले 2006 में इंदौर की पूजा ने टेस्ट में डेब्यू किया था। चलिए अब स्टार्ट करते हैं हम आज के करंट अफेयर। तो आज के करंट अफेयर में पहला क्वेश्चन है हमारा, मध्य प्रदेश का पहला शत प्रतिशत स्मार्ट मीटर वाला शहर कौन सा बनेगा? तो ये बनेगा महू। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। और महू किस डिस्ट्रिक्ट में आता है? तो महू आता है मध्य प्रदेश के इंदौर डिस्ट्रिक्ट में। तो देखिए स्मार्ट मीटर प्रोजेक्ट की शुरुआत इंदौर से हुई थी और इंदौर में कुल एक लाख से ज़्यादा मीटर लग चुके हैं स्मार्ट मीटर, लेकिन इससे यहाँ पर छः गुना ज़्यादा उपभोक्ता है। और महू में उपभोक्ताओं की संख्या कम होने के कारण उसे पहले शत प्रतिशत स्मार्ट मीटर वाला शहर बनाया जा रहा है। और यहाँ मध्य प्रदेश पश्चिम क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी इंदौर के जो प्रबंध निदेशक है कौन है? अमित तोमर। तो इनके द्वारा बताया गया है कि यहाँ स्मार्ट मीटर लगाना प्रारंभ कब से किए गए थे? तो ये जनवरी से किए गए थे। यहाँ के सभी 14,500 उपभोक्ताओं के यहाँ मीटर निःशुल्क लगाए जा रहे हैं और ये स्मार्ट मीटर राउटर के माध्यम से एक तारीख को मीटर की रीडिंग कंट्रोल रूम भेज देंगे। तो अब मीटर रीडरों की जो निर्भरता है वो खत्म हो गई है। इन मीटरों की जो जानकारी है वो सभी उपभोक्ता मोबाइल बिजली कंपनी के यूजर्स ऐप पर भी देख पाएंगे। तो याद रखिएगा, मध्य प्रदेश का पहला शत प्रतिशत स्मार्ट मीटर वाला शहर कौन सा बनेगा? तो ये बनेगा महू। और देखिए यहाँ पर हम बात करें महू की, तो सन 2003 में मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा इस शहर का नाम बदलकर डॉक्टर अंबेडकर नगर रख दिया गया था। कब रख दिया गया था? 2003 में। और देखिए महू में भारतीय थल सेना की कई इकाइयां भी मौजूद हैं और यहाँ पर इन्फेंट्री स्कूल, सेना का संचार प्रौद्योगिकी महाविद्यालय और थल सेना का युद्ध महाविद्यालय भी कहाँ पर है? ये महू में स्थित है। देखिए यहाँ पर हम महू की बात करें तो महू सन 2003 में मध्य प्रदेश सरकार द्वारा इस शहर का नाम बदलकर क्या रख दिया गया था? डॉक्टर अंबेडकर नगर रख दिया गया था। कब? 2003 में, ठीक है। और महू में भारतीय थल सेना के कई इकाइयां मौजूद हैं और यहाँ पर इन्फेंट्री स्कूल, सेना का संचार प्रौद्योगिकी महाविद्यालय यानी एमसीटी यहाँ पर है और थल सेना का युद्ध महाविद्यालय स्थित है। और यहाँ विश्व प्रसिद्ध डॉक्टर भीमराव अंबेडकर राष्ट्रीय सामाजिक शोध संस्थान भी कहाँ पर है? तो ये महू में है। और देखिए ये डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की स्मारक है जो कि महू में स्थित है। अब इसका नाम क्या कर दिया गया है? डॉक्टर अंबेडकर नगर रख दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, टोक्यो ओलंपिक के लिए घोषित भारत की महिला हॉकी टीम में ग्वालियर हॉकी एकेडमी, इसको हम मध्य प्रदेश महिला हॉकी एकेडमी भी बोल सकते हैं। ग्वालियर हॉकी एकेडमी से किसको शामिल किया गया है? तो पी सुशीला चानू, मोनिका और वंदना कटारिया, ये तीनों को शामिल किया गया है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी को, ठीक है। ये महिला हॉकी एकेडमी की बात हो रही है। अगर हम पुरुष हॉकी एकेडमी की बात करें तो इसमें हमारे मध्य प्रदेश के दो खिलाड़ी सेलेक्ट हुए हैं। वो कौन-कौन? तो एक तो सागर प्रसाद और एक नीलकंठ, ठीक है। ये दो खिलाड़ी हमारे मध्य प्रदेश से पुरुष हॉकी टीम में सेलेक्ट हुए हैं। और ये देखिए वंदना कटारिया और ये है मोनिका और ये है सुशीला चानू। देखिए टोक्यो ओलंपिक के लिए घोषित भारतीय महिला हॉकी टीम में मध्य प्रदेश राज्य महिला हॉकी एकेडमी ग्वालियर से खेल चुकी तीन खिलाड़ियों को जगह मिली है। रियो ओलंपिक में टीम की कप्तान रह चुकी पी सुशीला चानू, इनका नाम याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इनके साथ मोनिका और वंदना कटारिया को भी 16 सदस्य टीम में जगह मिली है और ये तीनों खिलाड़ी लगातार दूसरी बार ओलंपिक में देश का प्रतिनिधित्व करेगी। और मिडफील्डर चानू 2006 2010 तक ग्वालियर एकेडमी में रही है। मोनिका भी 2010 से 2011 तक एकेडमी में रह चुकी है। और फॉरवर्ड प्लेयर वंदना कटारिया 2011 के नेशनल गेम्स में एमपी की टीम में शामिल थी, ठीक है। इसमें रानी रामपाल को टीम की कप्तान बनाया गया है और टीम में सबसे ज्यादा जो 9 खिलाड़ी है वो किस राज्य से है? तो ये हरियाणा से है। और इसमें हमारे मध्य प्रदेश के कितने खिलाड़ी है? तो 3 खिलाड़ी है, ठीक है। और पुरुष हॉकी टीम में हमारे मध्य प्रदेश के कितने खिलाड़ी है? तो 2 खिलाड़ी है। देखिए जो लालरेमसियामी टीम में जगह बनाने वाली मिजोरम की पहली खिलाड़ी है और भारतीय महिला हॉकी टीम तीसरी बार ओलंपिक खेलों में शिरकत करेगी और यह लगातार दूसरी बार। टीम ने 1980 में पहली बार शिरकत किया था, उसके बाद 2016 में ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया था। ये हमारी महिला हॉकी टीम ने इसी वर्ष एशियाई चैंपियनशिप ट्रॉफी और 2017 एशिया कप और 2018 का एशियाई खेलों में रजत पदक जीता था और टीम ने पहली बार 2018 में महिला विश्व कप के क्वार्टर फाइनल में पहुंचकर इतिहास भी रचा था। यह है महिला हॉकी टीम के खिलाड़ी, पूरी 16 खिलाड़ी है, ठीक है। दोस्तों विश्व में जितने भी हॉकी खेल होते हैं उसे कौन रेगुलेट करता है? तो आई एच एफ है यहाँ पर, ठीक है। तो आई एच एफ रेगुलेट करता है, यानी इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ। इसकी स्थापना कब हुई थी? 7 जनवरी 1924 को हुई थी। और इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो लुसाने स्विट्जरलैंड में है। और इसके अभी अध्यक्ष कौन है? तो ये नरेंद्र बत्रा है और ये हमारे देश के है, ये इंडियन है, ठीक है। और अभी सीईओ कौन है? तो फेरेंटरी इसके अभी सीईओ है। तो दोस्तों याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, टोक्यो ओलंपिक के लिए घोषित भारत की महिला हॉकी टीम में मध्य प्रदेश महिला हॉकी एकेडमी से किस किस को शामिल किया गया है? पी सुशीला चानू, मोनिका और वंदना कटारिया को। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस शहर की अंतरा करवड़े को पूर्वोत्तर यानी नॉर्थ ईस्ट में उनकी साहित्य सेवा के लिए हिंदी सेवी सम्मान प्रदान किया गया है? तो ये किस शहर की है? ये हमारे मध्य प्रदेश की आर्थिक एवं औद्योगिक राजधानी इंदौर की है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, इंदौर। देखिए पूर्वोत्तर हिंदी एकेडमी शिलोंग, ठीक है, शिलोंग कहाँ पर है? ये मेघालय में है। मेघालय की राजधानी है शिलोंग द्वारा विगत दिनों एक भव्य राष्ट्रीय हिंदी विकास सम्मेलन आयोजित किया गया और ऑनलाइन आयोजित इस सम्मेलन में देश भर के साहित्य आलोचक, कलाकार और पत्रकार शामिल हुए और इस दौरान साहित्यकार व वामा साहित्य मंच की सदस्यता अंतरा करवड़े को पूर्वोत्तर में उनकी साहित्य सेवा के लिए हिंदी सेवी सम्मान प्रदान किया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। विविध सत्रों में पूर्वोत्तर के युवाओं को मुख्य धारा में जोड़ने, तकनीक के साथ पीढ़ियों के अंतर को कम करने और हिंदी को आगे ले जाने को लेकर वर्तमान में आवश्यक प्रयत्नों की स्थिति पर प्रकाश डाला है। और वामा मंच की वरिष्ठ साहित्यकार वसुधा गाडगिल, ज्योति दुबे और राघवेंद्र दुबे को भी सम्मानित किया गया है। और दोस्तों हमारे देश में सात नॉर्थ ईस्ट स्टेट है, यानी पूर्वोत्तर राज्य है। वो कौन कौन से है? एक तो अरुणाचल प्रदेश है, असम है, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा और मेघालय, ठीक है। तो ये सात पूर्वोत्तर राज्य है, जिसमें मेघालय की बात करें हम तो मेघालय की राजधानी क्या है? शिलोंग है। और यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? तो ये कॉनराड संगमा है। और राज्यपाल कौन है? सत्यपाल मलिक है। और विधानसभा सीट कितनी है यहाँ पर? साठ है। और हमारे मध्य प्रदेश में विधानसभा सीट कितनी है? तो दो सौ तीस है। लोकसभा सीट की संख्या कितनी? दो है। और हमारे मध्य प्रदेश में लोकसभा सीट की संख्या कितनी है? तो ये उनतीस है। यहाँ पर राज्यसभा सीट की संख्या कितनी है? एक है। और हमारे मध्य प्रदेश में राज्यसभा सीटों की संख्या ग्यारह है।
आधिकारिक भाषा क्या है यहाँ की? गारो एवं खासी। और देखिए मेघालय को पूर्व का स्कॉटलैंड भी कहा जाता है। तो दोस्तों याद रखिएगा, इंदौर शहर की अंतरा करवड़े को पूर्वोत्तर में उनकी साहित्य सेवा के लिए हिंदी सेवी सम्मान प्रदान किया गया है। तो कल का हमारा क्वेश्चन था विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है, ये MPPSC 2015 में पूछा भी जा चुका है। तो देखिए विश्व पृथ्वी दिवस मनाया जाता है 22 अप्रैल को, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। और देखिए 22 मार्च को क्या मनाया जाता है? तो 22 मार्च को मनाया जाता है विश्व जल संरक्षण दिवस, ठीक है। और 7 अप्रैल को क्या मनाया जाता है? तो 7 अप्रैल को मनाते हैं हम विश्व स्वास्थ्य दिवस। और 7 मार्च को कुछ नहीं, 8 मार्च को क्या मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। तो देखिए यहाँ पर हम बात करें विश्व पृथ्वी दिवस की, तो इसकी स्थापना अमेरिकी सीनेटर जेराल्ड नेशनल ने 1970 में एक पर्यावरण शिक्षा के रूप में की थी और अब इसे एक सौ बयानवे से अधिक देशों में प्रतिवर्ष मनाया जाता है। और इस बार कोरोना काल में अर्थ डे की थीम क्या है? तो पृथ्वी को फिर से अच्छी व्यवस्था में बहाल करना इसकी थीम है। और दोस्तों आज के लिए आपका क्वेश्चन है, भारत का कौन सा राज्य अधिकतम राज्य सीमाओं को छूता है? तो ये आपको बताना है, ठीक है। और देखिए ये हमारा Telegram Channel है और ये Instagram Channel है। अगर आपको हमारे वीडियो के ऊपर नोटिफिकेशन चाहिए तो आप हमारा Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हो और टेलीग्राम और इंस्टाग्राम दोनों की लिंक आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। दोस्तों लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। Thank you so much for watching this video.